Hi guys आज मैं gravy वाली कटल की सब्जी बनाकर बताने वाली हूँ चिली स्टार्ट करते हैं इसको बनाना सबसे बाले मैंने इस तरह से कटल को अच्छी तरह से धोके ले लिया है इस तरह के sizes में मैंने इसको दिया है और इसको marinate करने के लिए मैं इसमें डालूँगी चार चम्मच दही, रेड चिली पाउडर, ब्लाक पेपर पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, और साथ में ही धन्या पाउडर, एक चम्मच. इस सारे सुखी मसाले के बाद, मैं इसमें डालूँगी अद्रक लहसन का पीस्ट, एक चम्मच और दो चम्मच हल्दी पाउडर, और अब सारी चीजों को मैं हाथ की साइता से मिला लूँगी, और इसको दो से तीन घंटे मैरिनेट होने के लिए छोड़ लूँगी, आप्टर मैरिनेशन, मैं एक कूकर लूँगी, और इसमें मैं एड़ करूँगी चार बड़ी चम्मच मस्टर ओयल, सुखी लाल मिर्च और कुछ सुखे मसाले जैसे की दाल चीनी, छोटी लाइची, बड़ी लाइची, तेज पत्ता, और साथ में साबो जीरा, आप इसमें एक कटा प्यास डाल दें, और थोड़ी दिर के बाद इसमें प्यास का पेस्ट भी आड़ करें, अब इसमें डालें कास्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, अधरक लैसन का पेस्ट, तमेटू प्यूरी जिसको मैंने घर पे बनाया है, साथ में थोड़ा सा हींग डाल दें, और मैरिनीट किया हुआ कठल इसमें आड़ करतें, अब सारी चीजों को कठल के साथ पकाएं, इससे आपकी सारे मसाले भी पक जाएंगे, और साथ में कठल भी थोड़ा पक जाएगा, तो इस तरह से आप इसको पकाएं थोड़ी दिर के लिए, आप चाहें तो इसको ढ़क के भी पका सकते हैं, तो इस तरह से आप पकाएं, उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा चीनी एड़ किया है, और साथ में मैं इसमें एड़ कर रही हूँ, कस्तूरी मेथी और कीचन किंग मसाला, आप चाहें तो सबजी मसाला विगरा भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी अड़िशन मसाला इसमें यूज़ कर ले, अब मैंने इसमें डाला है टमिटो क्या चप, और मैं इसको फिर से अच्छी तरह से मिला के चला लूँगी, आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितना प्यारा हो गया है, और अब मैं इसमें डालूँगी एक से टेट चमच नमक, और इसको मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी, तो आप देखे हमारे सारे मसाले भी पक चुके हैं, और अब इसमें थोड़ा सा ग्रीन चिली भी डाल दिया है, कट करके, यह अडिशनल है, अब मैं इसमें थोड़ा सा मैगी मसाला डाल दूँगी, आपके पस कोई भी अगर एक स्टा मसाला हो, तो आप इसमें डाल के यूज़ कर सकते हैं, और साथ में मैंने इसमें डाला है धन्या पत्ते, और मैं इसको फिर से अच्छे तरह से मिला लूँगी, और यह काफी लाजवाब है, और इसका जो स्मेल भी है, वो काफी अच्छा आ रहा है, तो यह हमारा बन के तयार हो गया है, अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी अड़ करूँगी, और इसको तीन से चार सीटी के लिए कुप करके छोड़ दूँगी, इसके बाद यह हमारा बिलकुल तयार हो जाएगा, तो इस तरह से आप इसको बन करके तीन से चार सीटी का वेट करें, और उसके बाद सबजी को इंजोई करें, तो यह सबजी आप किसी भी चीज के साथ इसली ले सकते हैं, डोटी, सबजी आप खा सकते हैं, या चाबल के साथ आप यूज कर लें, कैसे भी यूज कर लें, तो आप यह देखिए, कूकर अभी खुल चुका है, मैं इसको फिर से थोड़े देर के लिए गैस पे चढ़ा चुकी हूँ, और यह हमारा बिल्कुल बन करके तयार है, आपको जितनी ग्रेवी चाहिए, आप उतनी आसा ग्रेवी इसका रखें, और मेरेटेस भी अगर आपको पसंद आए, तो प्लीज लाइक से रो सब्सक्राइब करें, थैंक यू,